संध्या वंदन के बाद हमने भजन सुना और अब मैं इसी भजन में कुछ पंक्तियों पर मैं इसी भजन में आई कुछ पंक्तियों पर कुछ विचार मैं प्रस्त कर रहा हूँ बहुत ही गजब की बात वैसे यह भजन की रचना हमारे दिवंगत फणी भूसंजी महराज जो की जमालपूर मुंगेर के थे उन्होंने की थी बड़ा ही गहरा संदेश है उनके इस रचना में तन पवित्र था मेरा मन पवित्र था मेरा जब जहां में आये थे धर्म कर्म कुछ न था अपने न पर आये थे मन पवित्र था मेरा जब जहां में आये थे धर्म कर्म कुछ न था अपने न पर आये थे हम बेहोश हो गए होश जब समाला है और पहले से जो डूबे थे हमको भी धकेला है जब किसी वेक्ति का जन्म एक शिशु के रूप में इस धर्म पर होता है बड़ा ही पवित्र मालूम पड़ता है बड़ा ही पवित्र होता भी है पुर्व के सारे संसकार उस वक्त यद्देपी उसके भीतर होते हैं लेकिन इस जनम में वो कोरा होता है इस जनम का कोई संसकार उस पर होता नहीं है ना उस वक्त उसे हिंदू होने का ग्यान है ना मुस्लिम होने का ग्यान है ना धनी होने का ग्यान है ना भिखारी होने का ग्यान है ना चोरी ना छल ना प्रपंच ना जूट ना निंदा ना शिकायत ना चुगली कुछ भी नहीं कोरा इंसान के रूप में वो धर्ती पर आता है उसकी मासूमियत आप देखेंगे इतनी सौम्यता इतनी दिव्यता शिशु के आँखों में उसके चेहरे पर उसके जीवन में कि देखते मन करता है देखते रहें इसलिए बच्चों को भगवान कहा गया शिशु को भगवान कहा गया क्योंकि मन में कोई छल नहीं है मन में कोई कपट नहीं है पवित्र है मन धीरे धीरे बड़ा होता जाता है संगत बदलती जाती है और जीवन की रंगत बदलती चली जाती है मन पवित्र था मेरा जब जहां में आये थे जब जहां में आये थे संसार में आये थे मन पवित्र था भगवान की तरह उसे भगवान का दर्जा मिला बच्चे तो भगवान के रूप होते हैं लोगों ने कहा बच्चे तो भगवान के रूप होते हैं और ये बात सच है छोटे बच्चे को देखकर हर किसी का मन होता है इसे हम प्यार करें, खिलाएं, गोद में ले ले क्योंकि मासुमियत है, सौम्यता है, प्रशनता है, निश्चलता है, निश्कपट भाव है, कोई कपट नहीं है और जिसके मन में कोई कपट ना हो, जिसके चेहरे पर कोई छल ना हो, फिर वो तो सब का प्यारा होता है इतनी दिव्यता के साथ हम इस धर्ती पर आते हैं, इतनी निर्मलता के साथ हम इस धर्ती पर आते हैं, लेकिन होता क्या है मन पवित्र था मेरा, जब जहां में आये थे, धर्म कर्म कुछ ना था, अपने ना पर आये थे और उस वक्त धर्म भी नहीं है, कर्म भी नहीं है क्योंकि धर्म कर्म की आवशकता ही तब पड़ती है जब हम अधर्म करते हैं, कोई कर्म करते हैं उसमें कुछ भी नहीं है, बिल्कुल हम कोरा है अपने न पराये थे, अपना भी नहीं है, पराया भी नहीं दोस्त भी नहीं है दुश्मन भी नहीं है ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर सद्गुरु कबीर कहते हैं किसी से दोस्ती नहीं तो किसी से दुश्मन ही नहीं तो जब जनम लेकर कोई शिशु इस धर्ती पर आता है तो अपने न पराए लेकिन फिर उसकी यात्रा आरंब होती है माता पिता परिवार के सभी लोगों के साथ और होता क्या है हम बेहोश हो गए होस जब समहला है हम बेहोश हो गए होस जब समहला है बड़ी ही गहरी बात है अक्सर हम कहते हैं लोग कहते हैं कि बच्चा अब धीरे धीरे होस समहल रहा है बड़ा हो रहा है अब यह होस में आ रहा है लेकिन इसमें कहा गया हम बेहोस हो गए होस जब समहला है कि जब लोग कहते हैं कि होश समाला है जब लोग कहते हैं कि अब यह बड़ा हो गया है तो वस्तुता हुआ बेहोस हो रहा है बलकि बेहोस हो गया है क्योंकि जो कर्म बेहोसी में होते हैं वो हम होस समालने के बाद करने लगते हैं चाहे चोरी हो, नसा खोरी हो, सराब, ताडी, गुटका, तंबाकू, गांजा, भांग का सेवन, मांस, मचली, अंडा का सेवन, गाली, गलोज, निंदा, चुगली, शिकायत, ये सारी कर्म हम तब करते हैं, जब हमें लोग कहते हैं, अब ये तुसने होस समहाला है, अब ये ब कर्म ही बेहोसी में होते हों, वो हम होस समहालने पर करते हैं, आप अंदाजा लगा सकते हैं, कि हम होस में हैं या बेहोस में, जब तक बेहोस में थे, मन पभित्र था, जब तक बेहोस में थे, तब तक मन निश्चल था, जब तक बेहोस में थे, अर्थात जब तक शिशु रूप में थे कोई बुराई नहीं थी लेकिन जैसे जैसे हमने होस समाला धीरे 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 बुराईयां बढ़ती गई धीरे धीरे मन गंदा होता गया सद्गुरु कबीर अपने भजन में कहते हैं चदरिया जीनी रे जीनी सद्गुरु कबीर एक रास्ता भी देते हैं कि कोई बात नहीं बड़े होते गए संगत बदलती गई रंगत चड़ती गई कोई बात नहीं चिंता मत कर लोग जितने भी इस धरा पर आए चाहे वो अध्यात्मिक छेत्र में अपनी स्रेश्ठता को पाए कभी न कभी किसी न किसी कारण बस जीवन में दाग लगा लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि रास्ता नहीं है सद्गुरु कभीर कहते हैं शुक देव ने निर्मल की ने दास कबीर ने ऐसी ओड ही जयों कित्यों धर दिनी चदरिया जीनी रे जीनी सद्गुरु कभीर कहते हैं इस चादर को ध्रुब ने भी ओड़ा प्रहलाद ने भी ओड़ा सुदामा ने भी ओड़ा लेकिन ओड़ करके निर्मल किया कोई दाग अगर लग गया उस दाग को उसने छुड़ाया गुरु धोबी सिसकापड़ा गुरु रुपी धोबी के पास जाकर अपने कपड़े को उसने धोया मन को धोया और साहिब कहते हैं मैंने तो इस चादर को ऐसा ओड़ा कि जो कित्यों धर्दीनी प्रकृती ने हमें जैसा दिया था मैंने वैसा लोटा दिया मैंने इस चादर को दाग ही न लगने दिया अर्थात शिशु रूप में जिस प्रकार इनसान धर्दी पर आता है उतनी ही पवित्रता, उतनी ही सौम्मता, उतनी ही निर्मलता, उतनी ही निश्कपटता के साथ सद्गुरु कबीर कहते हैं मैंने प्रकृती को यह चादर लोटा दिया हम बेहोश होते गए हमारे कर्म बिगडते गए लोगों के नजर में संसार के नजर में हम होश में आते गए और सद्गुरु कहते हैं नहीं तुम बेहोश होते गए जैसे जैसे तुम होश में आते गए तुम्हारे कर्म बिगडते गए